आप सब एक आपके अपने चैनल दो रीटीन में स्टमी गाइस बात करने वाला हूं मैं एक ऐसे के लिजे कंपनी की जिसके आज क्वार्टर वन के नतीज़ा हैं कंपनी के नाम है सेंचुरी प्लाइ कैसे रहे इसके रिजल्ट किस तरह से के लिजे सेग्में वाइस कंपनी मे तुमाम चीजों में चर्चा करूँगा दोस्तों वीडियो को अंतर देखेगा आज बहुत सारे रिजल्ट्स आने वाले इंपॉर्टेंट जिसको में एक एक करके हां पेश करूँगा दोस्तों तो आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब कर लें और अच्छा लागे तो कीजिएगा विदार पेस्टेम सिधा लिए रिजल्ट की तरफ देखिए ये है रिजल्ट तो कमपनी ने ये रिजल्ट पेश किया है और लबक दो बजे पूरी मेटिंग खतम हुई है आप देके चलते हैं भाई साब की रिजल्ट कैसे रहें तो इसके लिए मैं थोड़ा स इसको बढ़ा कर लूँ और दोस्तों देखिए ये लैक में रिजल्ट है तो प्लीज थोड़ा बियर कीजिएगा लैक में रिजल्ट है तो हमें दो पॉइंट और इधर करने पड़ेंगे तो चलते हैं सबसे पहले देखते हैं रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन को तो दो प इंकम की बात करूँ आपके लिए 5.98 करोड यानि 6 करोड आप कह सकते हैं जो पिछली बार 5.21 करोड हुआ था और ये दोनों ही फिकर जाओ आप मिलाएंगे तो जो टोटल इंकम निकल क्या थी वो है कितनी दोस्तों 8887.46 करोड जो पिछले क्वाटर में आप कह लिजे 900 कर expenses यानि खर्चों की बात करेंगे cost of material consume देखे तो 547.54 करोड जो पिछले क्वाटर में 5366.67 करोड रहा है यानि कि cost of material consume में काफी बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है दूस्तों ठीक है जो कि पिछली बार काफी जादा थी बात करें पच्छेज अव स्टॉक इन ट्रे तो यह इस बार 115.22 करोड रही है जो पिछली बार 111.6 करोड थी यानि आप देखिए यहां पे भी आपको बढ़ाती भी देखने मिल रही है finance cost 3.87 करोड negligible 3.20 को इतना साथ नहीं पड़ता other expenses की नजर डालेंगे तो देखिए 155.35 करोड रही है जो पिछली बार 163.12 करोड रही है यानि कि खर्चें वाकई जादा में लेकिन दोस्तों कुछ ऐसे जादा नहीं हो गए कि कुछ आप कह सकते कि अरे यारे तो बहुत ही जादा हो गया नहीं ठीक रहे है खर्चें बात करें अगर हम कि total profit loss की profit loss before tax तो देखेंगे तो यह इस बार 129.56 करोड रुपीज जो पिछली बार 145.75 करोड यानि साफ देखने को मिल रहा है बड़ी अब कह सकते हैं गिरावट देखने को मिल रही है और market ने चीज़ को anticipate already किया हुआ है दोस्तों ठीक बात करें total tax expense की तो यह बार 330 करोड रुपर रहे हैं सिर्फ जो पिछली बार 5 माफ कीज़ेगा जो इस बार 33 करोड रुपर रहे हैं जो पिछली बार 54.71 करोड रहे है यानि tax expenses कोई बहुत बड़ी गिरावट नहीं है और जब आप net profit और loss देखेंगे company का तो यह इस बार 96. 96.4 96.46 करोड निकल के आता है जो पिछला 91 करोड थी यानि की net profit में अच्छा खासा उच्छाल आपको देखने को मिल रहा है ठीक है और यह काफी positive चीज़ है इसलिए जो result आया है century apply के बाद share के price आपको उपर जाते हो दिख रहे हैं और जब आप total comprehensive income निकालेंगे न दोस्त कह लीजे बढ़ातरी देखने को मिल रही है cotton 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 और यह सिर्फ यही नहीं 33 करोड एक साल पहले थी 90 करोड इस बार है और इस बार निकल के 95 करोड यानि year on year तो तो तीन गुना के आसपास का जंप है दोस्तों और cotton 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 शांदार जंप है यानि की company ने बहुत बहुत अच्छ र देखने की कि इस तरह segment wise अगर result रहा है तो देखिए segment wise अगर आपन देखेंगे दोस्तों तो आपको साफ साफ देखने को मिलेगा कि भाया company में आप देखें जो private and allied products है इसमें इस बार 474 करोड रूपीस दरची है जो पिछली बार 476 करोड थे ठीक है फिर lemonite and allied products में निकल बोर्ड की बात करें तो उसने इस बार 59 करोड का किया है बिजनस जो पिछले 47 करोड था ठीक है container fleet and station services में इस बार 170 करोड या इसमें इस बार बहुत अच्छा jump हुआ है क्योंकि इस बार 70 करोड रहा है जो पिछली बार 149 आप कह सकते है 14 करोड रही है इस बार 17 करोड ने जो result पेश किये हैं ये काफी अच्छे रहे है revenue operation भले ही उतनी कमी रही हो लेकिन तमाम चीज़ों में जब net profit देखेंगे आपको jump देखने मिल रहा है और जो खर्चे नोंने काफी अच्छे control किये हुए है और आप देखिए तमाम चीनों के साथ साथ काफी अच्छा company न उसको मैं जरूर से जरूर शेयर करूंगा दोस्तों ठीक है लेकिन ऐसा तो हमें कुछ नहीं दिख रहा जो हमें आपके साथ share करना चाहिए या कुछ important चीज़ है तो more or less आप कह सकते है result अच्छे segment performance steady रही है quarter on quarter or year on year year on year तो दो दोस्तों देखिए शांदार रहे है तीन कर रहे है तो यदि आपको पूरी अनल से पसंद आई हो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए चैनल पहली बढ़ आए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा यहां तक जुड़े रहने की धन्यवाद ये इस वीडियो कामता है जेह हैं दोस्तों